हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि ऑर्डर को स्प्लिट कैसे किया जाए। स्प्लिटिंग एक प्रोसेस है जिसमें आप एक लार्ज क्वांटिटी ऑर्डर को मल्टीपल स्मॉलर क्वांटिटी ऑर्डर्स में कन्वर्ट कर सकते हो ऑटोमेटिकली। स्प्लिटिंग कहाँ पे यूजफुल होता है? जो प्राइमरीली इसको क्वांटिटी फ्रीज लिमिट जो होता है उसको ओवरकम करने के लिए यूज होता है। क्वांटिटी फ्रीज लिमिट अगर आपको पता नहीं है, एक्सचेंज जो है वो हर एक अंडरलायर पे एक मैक्सिमम क्वांटिटी पर ऑर्डर का लिमिट स्पेसिफाई करते हैं। जैसे कि बैंक निफ्टी के लिए 900 का फ्रीज लिमिट है, तो अगर आप 900 या 60 लॉट्स, तो अगर आपका एक सिंगल ऑर्डर में क्वांटिटी 900 से ज़्यादा है या 60 लॉट से ज़्यादा है तो आपका ऑर्डर ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो जाएगा। तो तब क्या करें जब आपको लार्ज क्वांटिटी में ट्रेड करना है, तो उस केसेस में order splitting यूज होता है। हमारी जो ऑटो ट्रेडर वेब सिस्टम है उसके अंदर ये स्प्लिटिंग ऑटोमेटेड सपोर्टेड है और वो कैसे काम करता है उसको अभी देखेंगे। सबसे पहले मैं लॉगिन करता हूँ। हमारी वेबसाइट पे जाने के बाद लॉगिन का ऑप्शन रहता है। हमारी वेबसाइट के अंदर ऑर्डर, ये बेसिकली एक पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सिस्टम है जिसमें आप मल्टीपल अकाउंट जो कि डिफरेंट Brokers के साथ भी हो सकते हैं, आप एक ही स्क्रीन से मॉनिटर एंड ट्रेड कर सकते हो। ऑर्डर कॉपिंग वगैरह सारे फीचर्स इसमें है। ऑर्डर कॉपिंग के अंदर दो तरह के फीचर आते हैं, एक ये है जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ और दूसरा होता है मास्टर चाइल्ड कॉपी। तो ये दोनों कॉपिंग के फीचर में क्वांटिटी स्प्लिटिंग का ऑप्शन अवेलेबल है। तो सबसे पहले तो उसके सेटिंग्स समझते हैं, फिर मैं आपको एक्चुअल डेमो दिखाता हूं। अगर मैं कोई भी ऑर्डर डाल रहा हूं, जैसे कि फॉर एग्जांपल 44,000 की बैंक निफ्टी की कॉल अगर मुझे बाय करनी है, तो जो आपने देखा कि बैंक निफ्टी का जो फ्रीज लिमिट है दैट इज 900 और मुझे 1500 क्वांटिटी बाय करनी है, सो दैट्स 100 लॉट्स, क्योंकि लॉट साइज जो है वो 15 है। मैंने कुछ ग्रुप्स बनाए हैं, उसमें मैं ऑर्डर डाल देता हूं। अभी ये विदाउट स्प्लिटिंग डालता हूं तो आपको पता चलेगा, क्योंकि देखो स्प्लिट ऑर्डर का जो ऑप्शन है मैंने नो रखा है। अगर विदाउट स्प्लिटिंग डालते हैं तो देखो क्या होता है, ऑर्डर प्लेस तो हो गए लेकिन वो रिजेक्ट हो गया नहीं है। और रिजेक्शन का रीजन देखिए, रिजेक्शन का रीजन इंपॉर्टेंट है। Check quantity freeze limit, the quantity of your order must be within the freeze limit. Okay, so ऐसा एरर आता है आपको। अभी स्प्लिटिंग में जो ऑप्शंस अवेलेबल है, नो, अगर आप माउस भी यहाँ पे रखते हैं यहाँ पे क्लियरली लिख के आता है do not split the order, auto split the order using quantity freeze limit. तो इसका 900 का लिमिट है तो उसको यूज करके सिस्टम ऑटोमेटिकली ऑर्डर आपके स्प्लिट कर देगा। अगर आपको मैन्युअली स्प्लिटिंग क्वांटिटी स्पेसिफाई करना है तो आप मैन्युअली भी यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हो। ठीक है, तो हम लोग ऑटो यूज करके अभी ऑर्डर डालते हैं।
अभी देखो आप यहाँ पे टोटल छह ऑर्डर चले गए, पहले पहले सिर्फ तीन ही गए थे, अभी सिस्टम ने ऑटोमेटिकली उसको स्प्लिट कर दिया तो छह ऑर्डर चले गए हर एक ब्रोकर में। एंजल में भी दो गए, Upstox में भी दो गए और Finvasia में भी दो गए। तो अगर हम फिर से ऑर्डर सेक्शन में जाते हैं, अगर आप ऑर्डर्स देखते हो तो जो पहले के ऑर्डर थे दैट वाज ऑल 1500, ये देखिए यहाँ पे तीन, लेकिन उसके बाद सिस्टम ने because 900 is the freeze limit, system ने क्या किया 900 का एक ऑर्डर डाला और जो रिमेनिंग क्वांटिटी बचती है उसके लिए दूसरा ऑर्डर डाला, तो 900 और 600 के दो दो ऑर्डर हर एक अकाउंट में चले गए, कॉपी हो गए। और अगर अभी जो अगर आप रिजेक्शन रीजन देखो कि ऑब्वियसली ऑर्डर रिजेक्टेड है क्योंकि उतना फंड्स नहीं है अवेलेबल, बट अगर अभी जो आप रिजेक्शन रीजन देख रहे हो तो यहाँ पे आ रहा है कि you need this much margin. So अगर मार्जिन होता तो ऑर्डर चला जाता। So this is how splitting works. मैंने जैसे आपको बोला तीन ऑप्शन है, do not split the order, automatically freeze limit जो है उसको यूज करके स्प्लिट करो, या फिर आप मैन्युअली भी क्वांटिटी स्पेसिफाई कर सकते हो। अगर मैन्युअली स्पेसिफाई करना है तो आप यहाँ पे ऐसे स्पेसिफाई कर सकते हो, लेकिन मोस्टली लोग जो है ऑटोमेटिक का ऑप्शन यूज करेंगे जिनको क्वांटिटी स्प्लिटिंग यूज करना है। और ये बाय डिफॉल्ट जो है ये स्प्लिट ऑर्डर का ऑप्शन नो में सेट होता है। अगर आप, क्योंकि बहुत सारे लोग इतने बड़े क्वांटिटीज में ट्रेड नहीं करते, अगर आप उन ट्रेडर्स में से हो जिनको लार्ज क्वांटिटी में ट्रेड करना है तो इसको आप जो डिफॉल्ट सेटिंग है वो सेटिंग्स में अगर जनरल में आप जाते हो तो डिफॉल्ट स्प्लिट टाइप का ये ऑप्शन है, वहां पे आप ऑटो सिलेक्ट करके उसको सेव कर सकते हो। तो अभी जब आप पोर्टफोलियो में ट्रेडिंग स्क्रीन पे जाओगे तभी अगर आप देखोगे बाय डिफॉल्ट वो ऑटो सिलेक्टेड रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया order splitting. इस तरह से आप कितने भी लार्ज क्वांटिटीज में ऑर्डर डाल सकते हो। हालांकि मैं आपको वार्न कर दूं कि इतनी लार्ज क्वांटिटीज में ट्रेड करना आपको मालूम होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो। अननेसेसरीली इतने लार्ज क्वांटिटीज में ट्रेड मत कीजिए अगर आपको पता नहीं है, बिकॉज आपको ज्यादा लॉसेस या प्रॉफिट जो भी है वो हो सकता है। तो ये हो गया पीएमएस के अंदर आप order splitting कैसे करते हैं। तो ये पीएमएस के अंदर नॉर्मली हम लोग ग्रुप ग्रुप्स बना के उसमें ऑर्डर डालते हैं और ग्रुप के अंदर जितने अकाउंट है उसमें वो कॉपी हो जाता है। अगर आपको मास्टर चाइल्ड में कॉपिंग में आपको स्प्लिटिंग करना है तो उसको उसका सेटिंग कैसा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप सेटिंग्स में अगर मास्टर अकाउंट में जाते हो, ये मास्टर चाइल्ड जो कॉपिंग मेथड है ये मोस्टली जो एल्गो के ऑर्डर्स है उनको कॉपी करने के लिए यूज होता है, तो मैनुअल ट्रेडर्स इसको यूज ना करें। यहाँ पे देखिए ऑटो स्प्लिट फ्रोजन क्वांटिटी का ऑप्शन है, उसको आपको ऑन करना पड़ेगा। तो उसके बाद जो भी ऑर्डर आएगा, अगर उसका जो क्वांटिटी है चाइल्ड अकाउंट में जो कॉपी हो रहा है उसका जो क्वांटिटी है उसका क्वांटिटी अगर फ्रीज लिमिट से ज्यादा होगा तो वो ऑटोमेटिकली स्प्लिट कर देगा सिस्टम।
और एक चीज़ मैं ये बता दूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ क्वांटिटी फ्रीज लिमिट को ओवरकम करने के लिए ही order splitting का यूज़ कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में छोटा दस क्वांटिटी का ऑर्डर डाल रहा हूँ और मेरे को जस्ट फॉर डेमो पर्पज मेरे को उसको स्प्लिट करना है, ठीक है, मेरे को उसको for example let's say four four के स्लाइसेस में उसको स्प्लिट करना है, तो यहाँ पे दस क्वांटिटी है तो पहले दो ऑर्डर जो हो फोर फोर के जाएँगे और जो रिमेनिंग टू क्वांटिटी है उसका थर्ड ऑर्डर जो है दो क्वांटिटी के लिए जाएगा। तो ये जस्ट मैं आपके डेमो के लिए बता रहा हूँ ताकि आपको ये भी पता रहे कि स्प्लिटिंग ये जो है सिर्फ क्वांटिटी फ्रीज लिमिट को ओवर ओवरकम करने के लिए नहीं है, आप बाकी चीजों में भी जब भी अगर आपको जरूरत है वहां पे आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं मैन्युअली स्पेसिफाई कर रहा हूँ कि मेरे को चार के स्लाइस में स्प्लिट स्प्लिट करना है। अभी देखिए हर एक अकाउंट में तीन तीन ऑर्डर चले गए, one two three four five six seven eight nine, total nine orders चले गए हैं। अगर मैं ऑर्डर सेक्शन में जाता हूँ तो ये देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के टोटल नौ ऑर्डर है और फोर फोर टू के स्लाइसेस में ये ऑर्डर चले गए हैं, राइट। अगर मुझे इनको कैंसिल करना है मैं सिंपली फिल्टर करके सिलेक्ट ऑल कैंसिल, और ये सारे डिफरेंट डिफरेंट Brokers में डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट में सिंगल क्लिक में कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इस तरह से order splitting काम करता है। ये सारी चीजें हमारे वेबसाइट पे डॉक्यूमेंटेड है। अगर आपको कोई भी डाउट रहेगा तो आप हमें पूछ सकते हैं। हमारे वेबसाइट पे अगर आप जाते हो, इनफैक्ट अगर यहाँ पे ही आप हेल्प में देखोगे तो यूजर गाइड अवेलेबल है और इसी यूजर गाइड में नीचे चैट का ऑप्शन रहता है जहाँ पे आप हमें आपकी क्वेरीज पूछ सकते हो। Thank you so much.